सीओपी यानी certificate ऑफ प्रैक्टिस, ये कब मिलता है, कौन जारी करता है? नमस्कार, मैं adv.mukesh Bagdiya स्वागत करता हूं आपका आपके इस यूट्यूब चैनल पर। यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही आप बेल आइकन भी अवश्य दबा लें ताकि आपको मिलती रहे मेरे प्रत्येक वीडियो की जानकारी। आज का हमारा विषय है सीओपी क्या होता है, ये कब मिलता है, कौन जारी करता है। तो सबसे पहले आप जान लें कि यदि आप लॉ ग्रेजुएट हैं और आपने स्टेट बार काउंसिल में अपना इनरोलमेंट करवा लिया है तो ऐसी दशा में आपको AIBE की एग्ज़ाम देनी होती है, यानी all India bar examination AIBE। ये एग्ज़ाम आपको क्लियर करना बहुत ज़रूरी होता है। उसके बाद आपको एक certificate इश्यू किया जाता है सीओपी यानी certificate ऑफ प्रैक्टिस। जब किसी व्यक्ति को सीओपी certificate दे दिया जाता है तो ऐसी दशा में उस व्यक्ति का ये अधिकार हो जाता है कि वो इंडिया के किसी भी कोर्ट में बतौर अधिवक्ता कार्य कर सकता है, प्रैक्टिस कर सकता है। देखिए, जब भी AIBE की एग्ज़ाम में आप बैठते हैं, एग्ज़ाम क्लियर कर लेते हैं, तो उसके लगभग आपको छः से लेके आठ महीने के बीच में सीओपी जारी किया जाता है, यानी certificate ऑफ प्रैक्टिस जारी किया जाता है। अमूमन ये हर एक व्यक्ति के मन में सवाल होता है कि सीओपी कब तक आता है, कितना टाइम लगता है इसमें, तो इसमें आप जान लें कि छः से आठ महीने लगता है। दूसरा सवाल ये रहता है कि ये कहाँ मिलता है। क्या जैसे हमने स्टेट बार काउंसिल थी उसमें इनरोलमेंट करवाया तो हमारे घर पे बाई पोस्ट जो कि सनद वगैरह जिनको बोलते हैं, certificate वगैरह आए, तो क्या ऐस उसी तरह जैसे स्टेट बार काउंसिल ने हमारे घर पे बाई पोस्ट भेजा, क्या AIBE भी बाई पोस्ट भेजेगी? तो मैं आपको बता दूं कि AIBE का जो certificate होता है, जो सीओपी certificate की हम बात कर रहे हैं, ये बाई पोस्ट नहीं आता है। तो कहाँ मिलेगा फिर ये? तो देखिए, जिस स्टेट बार काउंसिल में आप इनरोलमेंट है, जैसे मैं राजस्थान से हूँ, यदि आप यूपी से हैं, दिल्ली से हैं, एमपी से हैं, महाराष्ट्र से हैं, जिस किसी स्टेट बार काउंसिल में आपने अपना इनरोलमेंट करवा रखा है, आप वहाँ पर जाएं, उसका जो भी हेड ऑफिस है उस पर जाएं और जाने के बाद आप वहाँ एक फॉर्म फिल करेंगे। फॉर्म फिल के साथ आप ये देंगे कि AIBE का जो एडमिट कार्ड है मेरा, ये एडमिट कार्ड है, ये फॉर्म है, और इसके साथ साथ दो फोटो वगैरह भी आप लेके जाएंगे। बाद में आपको जो सीओपी certificate है, यदि आपका इश्यू हो गया तो आपको दे दिया जाएगा। तो आप जान लें कि ये बाई पोस्ट कभी भी नहीं आएगा, इसे लेने के लिए आपको जाना पड़ेगा। अब आपके मन में एक और सवाल उठ रहा होगा कि यदि किसी व्यक्ति के पास सीओपी certificate नहीं है तो ऐसी दशा में क्या होगा। देखिए, एज ए एडवोकेट के रूप में उस व्यक्ति का प्रैक्टिस करने का अधिकार छिन जाएगा, क्योंकि स्टेट बार काउंसिल में जब भी कोई व्यक्ति अपना एनरोलमेंट कराता है तो उसे कुछ विदिन जो प्रेस्क्राइब्ड जो पीरियड होता है उसमें जो भी उसे दिया जाता है certificate वगैरह, उसमें एक प्रेस्क्राइब कर रखा है टाइम कि हाँ, इस समय के भीतर भीतर ही आप कोर्ट में प्रैक्टिस कर सकते हैं। यदि आपने AIBE की एग्ज़ाम क्लियर नहीं की तो ऐसी दशा में आप वकील नहीं रहेंगे।
तो यदि COP certificate किसी ने नहीं लिया है, AIBE की एग्जाम नहीं देना चाह रहे हैं, तो ऐसी दशा में आपका ये अधिकार नहीं रहेगा कि आप एक बतौर एडवोकेट के रूप में कोर्ट में प्रैक्टिस कर सकें। तो मैं आपको एक बार फिर से बता दूं कि COP certificate मतलब certificate ऑफ प्रैक्टिस। ये certificate यानी जो COP है वो आपको प्रैक्टिस करने का अधिकार देता है भारत के यानी इंडिया के किसी भी कोर्ट में। दूसरी, ये जो certificate है एग्ज़ाम क्लियर करने के बाद लगभग छः से सात महीने के भीतर भीतर जारी किया जाता है। ये आपको स्टेट बार काउंसिल जिस किसी में आप इनरोलमेंट है वहाँ से प्राप्त करना होता है, बाई पोस्ट नहीं आता है। तो ये जो COP certificate के संबंध में भ्रम था मैंने आपका दूर कर दिया है। और इसके साथ मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको बेहद महत्वपूर्ण जानकारी देने में सफल रहा होगा। और साथ में मेरा आपसे निवेदन भी है कि आप जिस किसी प्लेटफॉर्म पर, चाहे फेसबुक हो, व्हाट्सअप हो या फिर इंस्टाग्राम हो, उस पर इस वीडियो को शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोग इस वीडियो को देखें और COP certificate के बारे में जान सकें।